मैं कमल आपका स्वागत करता हूं इन्वेस्टर्स केर चैनल पे आज आपके लिए हम लेकर आए सेक्टर 91 मोहाली में पार्क फेसिंग बंगलो 5 बीच के बहुत ही शांदार मना हुआ है आपको इसकी सारी डिटेल्स देंगे सबसे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब प्राइसिटी में अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और किसी को इस प्रॉपर्टी की जुरूत हो तो इस वीडियो को शेयर भी करें यह बंगलो आपको बिलकुल पार्क के सामने मिलता है और बंगलो की में गेट के बाहर ही आपको तीन गाड़ियों की पार्किंग मिलती है और अंदर आप एक बड़ी गाड़ी इजीली पार्क कर सकते हैं बंगलो बहुत ही शांदार डिजाइन किया हो है फ्रंट एलिवेशन में बहुत बड़े ग्लासीज हैं ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर पे यह ग्लासीज एम्पल सनलाइट दे रहे हैं आपके दोनों फ्लोर्स पे डूल स्टेरकेस मिल रहा है आपको आउटसाइड स्टेरकेस इसके अंदर बंगलो की अकमोडेशन के बाहर से भी आप अपने फर्स्ट सेकेंड फ्लोर पे एकसेस कर सकते हैं आउटसाइड स्टेरकेस होने की वज़ा से में एंट्रेंस बहुत दी शांदार तरीके से डिजाइन की गई है डोर्स बहुत ही ज़ादा टॉप नॉच डिजाइन के हैं में डोर से एंट्रेंस फॉयर आपको कनेक्ट कर रहा है ड्रॉइंग रूम में ड्रॉइंग रूम में भी आपको बहुत बड़े ग्लास विंडोज मिल रहे हैं जिससे आपकी एंपल सनलाइट आ रही है पूरे आपके ग्राउंड फ्लूर में पॉल सीरिंग बहुत ही शांदर तरीके का काम किया हुआ है फॉल सीरिंग में भी जैसा आप देख रहे हैं और फ्लोरिंग में भी प्रॉपर राजिस्थानी वर्क हुआ हुआ है इटाइलियन मार्बल के उपर इंटीरियर बहुत ही क्लासी किये गए हैं बहुत ही अच्छा टेस्ट फुली इंटीरियर डिजाइन के है जैसा आप इस वाल पर भी देख पा रहे हैं अ तो है कि दवलहई ट इन्डोर गार्डीं कॉनसेप्ट इस बंगलों में आफको मिल रहा है जो ग्राउंthem फ्लोर पे ही आपको एक एर्या में दिया हुआ है उस एरिया की height double height है क्योंकि वो first floor तक extend करता है और open to sky है Ground floor पे common area के साथ में ही आपका internal staircase जा रहा है जो first floor पे जा रहा है Modular kitchen आपको बिल्कुल dining area के सामने मिल रही है Modular kitchen rectangular shape में designed है बहुत ही शांदार kitchen का look आ रहा है One side open है towards dining area Bungalow में आपको drawing room मिल रहा है connecting area जो सारे आपको room से connect करता है Connecting area कह लिजे उसे या फिर common area कह लिजे वो आपको मिल रहा है उसके इलावा dining space भी आपको अलग से मिल रही है kitchen के सामने Kitchen बहुत ही पसंद आने वाला है हमारी female audience को क्योंकि kitchen में कोई कमी नहीं है rectangular shape में बहुत ही बड़ा kitchen आपको मिल रहा है सारे equipments modeler kitchen के इसके अंदर मौजूद है Kitchen और dining area के साथ से ही आप access कर सकते हैं back side जो वरांड़ा है बहुत ही beautifully design किया हुआ है back वरांड़े को भी जिसके अंदर आपको मिल रहा है outside wet point sink कह सकते हैं आप जो आपको बाहर मिल रहा है washing का काम आप बाहर ही कर सकते हैं जो ज्यादा messy होता है bungalow के connecting area से अब चलते हैं first room की तरफ first room में आपको मिल रहे है wooden flooring सारे rooms में LED panels आपको मिल रहे है air condition split aces का provision आपको पूरे bungalow में दिया गया है the wardrobes full length है हर एक रूम में wall to wall wardrobes मिल रहे हैं आपको washrooms आपके well equipped हैं जिनके अंदर washbasin के साथ cabinet भी available है second room में भी आपको बड़े windows मिल रहे हैं जिससे ample sunlight second room में भी आ रही है second room face करता है front gate की तरफ room में fall ceiling का काम आपको मिलेगा पूरा flooring same आपको italian marble की मिल रहे है wardrobes फिर से आपको full length मिल रहे हैं with attached washroom अब चलते हैं internal stairs से first floor पर और वहां देखते हैं accommodation जो है three BHK staircase बहुत ही अच्छे तरीके से design हुआ हुआ है उपर italian marble लगा हुआ है railing बहुत ही अच्छी लग रही है जो एक tastefully design की हुई है internal stairs में इतना अच्छा काम आप लेग के खुश हो जाएंगे internal stairs हमें लेके जाती है connecting area में connecting area जहां से तीनों rooms first floor के connected हैं outer staircase के साथ अब हम चलते हैं third room में third room में भी आपको मिल रहे हैं बहुत बड़ी windows natural light आपके पूरे रूम में आ रही है back bed के जो back side है वो भी यहां पर हर एक रूम में आपको मिल रही है with all the electrical points LED पैनल्स भी सारे रूम में as usual आपको इसको बंगलों में मिल रहे हैं almiras आपको full length मिल रही है अगेन और washroom well equipped है with all modern facilities third room में back side पे आपको मिल रहा है बहुत बड़ा वरांडा जो connect कर रहा है fourth room के साथ भी अब चलते हैं fourth room की तरफ fourth room में भी आपको मिल रही है बड़ी windows woodwork बहुत ही शानदार है चाहिए वो LED panels हैं दर्वाजें हैं और fourth room में आपको साथ में मिल रही है एक ड्रेसिंग भी ड्रेसिंग के साथ आपका वाश्रूंग भी अटाइच है अब चलते हैं कनेक्टिंग एरिया से फिफ्थ रूम की तरफ फिफ्थ रूम सबसे खास रूम है पूरे बंगलो का फिफ्थ रूम में आपको व्यू मिलता है बहुत बड़े पार्क का जो बिलकुल बंगलो के सामने हैं बागी रूम की तरफ भी फिफ्थ रूम में अटाच वाश्रूम है LED पैनल्स लगे हुए हैं फिफ्थ रूम से आपको दिखता है इंडोर गार्डन जो ओपन टू स्काय है ग्राउंड फ्लोर से डबल हाइट है वो आपको दिख रहा है इस रूम से आउस्साइड स्टेरकेस कनेक्ट कर रहा है फिर्स्ट फ्लोर को आउस्साइड स्टेरकेस से जब आप आएंगे फिर्स्ट प्लोर पर तो आप कनेक्टिंग एरिया में लैंड करेंगे connecting area आपको सारे room से connect कर सकता है एक door लगा है जो outside stairs को lock कर देता है first floor पे आने से अगर वो door आप lock रखते हैं तो outside stairs का access सिरफ top floor को रहेगा जहां पे single room है with a terrace उमीद है आपको ये बंगलो अच्छा लगा होगा अगर आप और इसी तरीके प्रॉपर्टी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अच्छा लगे वीडियो तो लाइक करें और किसी को इस प्रॉपर्टी के जरूरत है तो उनके साथ ही शेर भी करें आप investors care में हमें help line numbers पे call करके अपनी मन पसंद प्रॉपर्टी ले सकते हैं हमसे चाहे हो commercial हो residential हो thank you for watching our video जढ़ने हो